Hi guys, my name is Nidhi Bhatnagar and I welcome you all in my channel. So बच्चों आज हम करने वाले हैं class 8 का साइंस का चैप्टर Combustion and Flame का फर्स्ट पार्ट। ठीक है, ये दो पार्ट्स में आएगा चैप्टर जो है, और आज हम शुरू कर रहे हैं इसका पहला पार्ट। ये चैप्टर सिक्स है, NCERT की बुक से लिया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं। We use different kinds of fuel for various purpose at home. देखो बहुत सारा हम जो फ्यूल है, ईंधन है, वो यूज़ करते हैं बहुत सारे अलग अलग पर्पस के लिए घर पे। अब देखो सबसे पहली बात तो आती है यहाँ पर आप लोग सोचोगे फ्यूल क्या होता है। फ्यूल मतलब कोई भी ऐसी चीज़ जो आप जलाते हो ना, जैसे कि आप गैस जलाते हो, ठीक है, तो जो गैस होती है जो घर में जलाते हैं वो भी एक तरीके का फ्यूल होता है, या फिर डीजल एक फ्यूल है, पेट्रोल एक फ्यूल है, ठीक है, लकड़ी एक फ्यूल है, तो कोई भी फ्यूल। तो हमारे जो लाइफ है उसमें मतलब हमारे बहुत सारे पर्पस होते हैं जिसकी वजह से हमें ये फ्यूल जलाना पड़ता है, ठीक है ना। तो we use different kinds of fuel for various purposes at home. हमारे घर में बहुत पर्पस होते हैं। इसके साथ साथ इन इंडस्ट्रीज, इंडस्ट्रीज में भी बहुत सारे पर्पस हैं हमारे फ्यूल जलाने के। एंड फॉर रनिंग ऑटोमोबाइल्स। अब ऑटोमोबाइल्स यानी कि कार, स्कूटर वगैरह सब जलाने के लिए भी हमें फ्यूल की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। अब can you name a few fuels used in our homes. क्या आप कुछ नाम दे सकते हो फ्यूल्स के जो आप घर में यूज़ करते हो? जैसे घर में हम क्या यूज़ करते हैं, घर में देखो आप गैस यूज़ करते हो ना, ठीक है, पीएनजी गैस आप यूज़ करते हो घर के अंदर, या फिर कुछ जो गांव है वहाँ पर कोयला भी यूज़ होता है, कोल है, चारकोल है, ये सब यूज़ होता है, केरोसिन ऑयल यूज़ होता है। Name a few fuels used in trade and industries. आपको कुछ नाम देने हैं उस फ्यूल्स के जो ट्रेड और इंडस्ट्री में यूज़ होते हैं। What fuels are used for running automobiles. अब ऑटोमोबाइल्स चलाने के लिए हम किन फ्यूल्स का यूज़ करते हैं। ये जितने भी क्वेश्चंस हैं ना, अभी मैं आप लोगों को एक वीडियो दूंगी जिसके अंदर मैं ये सारे क्वेश्चंस के आंसर्स आपको देने वाली हूँ, ठीक है। तो वहाँ पर आप देखेंगे कि आपको सारे क्वेश्चंस के आंसर्स बने बनाए मिलने वाले हैं। अब your list will contain fuels like cow dung है, वूल, वुड है, कोल है, चारकोल है, पेट्रोल है, डीजल है, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस यानी कि सीएनजी है। अब यहाँ पर कोल तो आपको पता ही होगा, कोयला होता है। चारकोल क्या होता है, लकड़ी का जो जला हुआ पार्ट होता है उससे फिर कोयले बनाए जाते हैं, उसको बोलते हैं चारकोल। आगे आ जाओ। You are familiar with the burning of the candle. आप तो फैमिलियर होगे भाई, आपको पता होगा कि भाई जो कैंडल है वो किस तरह से जलती है। What is the difference between the burning of a candle and the burning of a fuel like coal. अब आपको यहाँ पर ना अंतर बताना है कि जो कैंडल है वो जलती है, उसके जलने में और एक कोयले के जलने में क्या अंतर होता है। देखो कोयला जब जलेगा तो आपको पता है कार्बन निकलेगा, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलेगी, मतलब कोयला जो है वो कार्बन से बनता है, तो गैस कौन सी निकलेगी, कार्बन डाइऑक्साइड, जो कि हमारे इन्वायरमेंट के लिए काफ़ी हार्मफुल होती है। लेकिन यही अगर हमारा वैक्स यानी कि कैंडल जलता है तो ऐसा कुछ नहीं होता है, ठीक है। So maybe you were able to guess right, हो सकता है आपने जो गेस किया वो राइट हो। Candle burns with the flame. अच्छा कैंडल जो जलती है उसमें Flame होती है, आप देखना लॉ आएगी, ठीक है, आगे से जो लॉ मतलब जैसे ये वाला कैंडल होता है, जस्ट अ मिनट देखो मैं बताती हूँ आपको।
ये कैंडल है तो ये इसकी लौ होती है ना, इस तरह से कैंडल में लाओगी, लेकिन एक चारकोल को जलाओगे तो क्या लौ निकलती है उसमें से? ऐसा नहीं होता। कोयले को जलाओगे तो लौ निकलेगी? नहीं, ऐसा नहीं होता। Similarly you will find many other materials burning without a flame. इसी तरह से कि भाई आपको जैसे कोयला होता है ऐसे अलग अलग मटेरियल्स पता होंगे जिन्हें जलाने से Flame नहीं निकलती है। Let us study the chemical process of burning and the types of flame produced during the process. चलो स्टडी करते हैं केमिकल प्रोसेस की जो बर्निंग में होता है and the type of flame, किस तरह की Flame प्रोड्यूस होती है ड्यूरिंग दिस प्रोसेस। अब हमें यहाँ पढ़ना है what is combustion. Combustion मतलब क्या होता है? कुछ भी जलना। Recall the activity of burning of magnesium ribbon. अब आपको याद करनी है वो एक्टिविटी, कौन सी एक्टिविटी जो आपने पिछली कक्षाओं में पढ़ी हुई है, जहां हमने मैग्नीशियम रिबन को जो है वो चलाया था, बर्निंग ऑफ मैग्नीशियम रिबन वाली एक्टिविटी की थी, याद है आपको क्लास सेवेंथ में। We learn, हमने सीखा था that magnesium, magnesium burns to form magnesium, ठीक है। मैग्नीशियम जो होता है वो बर्न होता है और क्या बनाता है? सो मैग्नीशियम ही मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाता है एंड प्रोड्यूस कर क्या करता है? हीट एंड लाइट। तो ठीक है, मैग्नीशियम को अगर बर्न करोगे तो क्या बनेगा, क्या फॉर्म होगा? मैग्नीशियम ऑक्साइड, ध्यान रखना। और क्या प्रोड्यूस होगा? देखो हीट और लाइट तो हो गई जब वो जलेगा तो। We can perform a similar activity, ऐसी ही एक्टिविटी हम परफॉर्म कर सकते हैं with a piece of charcoal. Charcoal के टुकड़े के साथ भी कर सकते हैं। Hold the piece with a pair of tong. Pair of tong मतलब कि घर में जो मम्मी रोटी बनाती है ना, चिमटा जो होता है उससे पकड़ना, हाथ से पकड़ोगे तो जल जाएगा, ऑब्वियस सी बात है चिमटे से पकड़ना। And bring it near the flame और अ कैंडल। आपको लेके जाना है जो कैंडल की Flame है वहाँ आप लेके जाओ और आ बुसन बर्नर के पास लेके जाओ। What do you observe? अब आप क्या करोगे, आप क्या ऑब्जर्व किया आपने? We find that charcoal burns in air. Charcoal जो होता है वो एयर में बर्न हो जाता है। We know that coal too burns in air producing carbon dioxide. तो कोयला भी जो होता है वो भी बर्न हो जाता है और क्या प्रोड्यूस करता है? Carbon dioxide, heat and light. तो यहाँ से ना क्वेश्चन बन के आ सकता है कि कोयला जब जलता है तो क्या प्रोड्यूस होता है? एक तो कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस होगी, हीट प्रोड्यूस होगी और लाइट प्रोड्यूस होगी। चलो आ जाओ यहाँ से पढ़ते हैं अब। A chemical process in which a substance reacts with oxygen. एक केमिकल प्रोसेस जिसमें कोई भी सब्सटेंस रिएक्ट करता है ऑक्सीजन के साथ एंड गिव ऑफ क्या करता है, हीट करता है, गर्मी देता है, उसी को बोलते हैं हम Combustion. ठीक है, तो यहाँ से यहाँ तक ये जो डेफिनेशन है इसको मार्क कर लेना अच्छे से, ये डेफिनेशन याद कर लेना अच्छे से। The substance that undergoes combustion is said to be combustible. देखो कोई भी चीज़ जो जलती है वो कंबस्टेबल है। कागज़ जलता है कंबस्टेबल है, कोयला जलता है कंबस्टेबल है, समझ रहे हो, जो चीज़ें जलती हैं वही कंबस्टेबल सब्सटेंसेस होती हैं। तो the substance that undergoes combustion, यानी कि वो सब्सटेंस जो अंडरगोज होते हैं Combustion के, जो यानी कि जलते हैं, is called combustible. It is also called fuel. अब वही हमारे फ्यूल कहलाते हैं। आप गांव में लकड़ी जला के खाना बनाया तो वो उनका फ्यूल हो गया ना एक तरीके से, समझ रहे हो, वो जलती है ना लकड़ी। अब आ जाओ, लोहा जलता है नहीं, तो वो कंबस्टेबल नहीं है, ध्यान रखना इस सब बातों का।
The fuel may be solid, liquid और गैस। फ्यूल जो हो सकते हैं वो सॉलिड भी हो सकते हैं, जैसे कि सॉलिड में लकड़ी ले लो, ठीक है, वुड जो है वो सॉलिड है, लिक्विड में आप डीजल ले लो, पेट्रोल ले लो, और गैस, ठीक है, तो आपको C N G, P N G, ये सारी जो फ्यूल की तरह यूज़ हो रही हैं, तो ये हम एग्जाम्पल ले सकते हैं यहाँ पर। आप आ जाओ, sometimes light is also given off during combustion. देखो हमेशा नहीं, उन्होंने कहा समटाइम्स लाइट जो होती है वो भी निकलती है जबकि Combustion का प्रोसेस होता है, जब कुछ जलता है। लेकिन डीजल जलाओगे तो ऐसे थोड़ी ना होगा, इधर एज अ Flame और एज अ ग्लो, या तो Flame उठेगी या तो फिर ग्लो होगा। इन अदर रिएक्शंस, दूसरे रिएक्शंस में जो मेंशन किए गए हैं ऊपर, magnesium and charcoal are combustible substances. जो मैग्नीशियम है और चारकोल है, क्योंकि क्यों कंबस्टेबल है, क्योंकि ये जलते हैं, तो मैग्नीशियम और चारकोल किस तरह के सब्सटेंसेस हैं, कंबस्टेबल है। कंबस्टेबल क्यों है, क्योंकि ये जल सकते हैं, जो चीज़ें जल सकती हैं वो कंबस्टेबल है। आप पत्थर के बारे में पूछूं मैं आपसे तो कंबस्टेबल है? नहीं, पत्थर नहीं जलेगा। आप आग के ऊपर रखोगे पत्थर गर्म हो जाएगा लेकिन वो जलेगा नहीं ऐसे। We were told, हमें ऐसा कहा जाता है that food is a fuel for our body, तो खाना जो है हमारी बॉडी के लिए ईंधन का काम करता है। तो बूझो ने जब ऐसा कहा तो पहेली ने क्या जवाब दिया, उसने कहा राइटली सो, बिल्कुल सही बात है। In our body food is broken down by the reaction with oxygen. देखो हमारा जो खाना होता है वो हमारे शरीर में जब जाता है तो क्या होता है, ब्रेक डाउन होता है। कब, जब रिएक्शन और रिएक्शन होता है उसका, ठीक है। इन our body, हमारी बॉडी में food is broken down, food टूटता है किससे, by the reaction of oxygen and heat is produce. Oxygen के रिएक्शन से जब हम ब्रीथ करते हैं तो हम ऑक्सीजन का रिएक्शन होता है हमारे सेल में और हीट जो है वो प्रोड्यूस होती है। अब यहाँ से ना क्वेश्चन बन के आराम से आ सकता है कि भाई हमारा जो है फूड जो है वो एक फ्यूल की तरह काम करता है बॉडी में कैसे, ठीक है। तो वो आपको बताना होगा इस तरीके से कि भाई food is broken down by reaction with oxygen and heat is produced. अब आ जाओ एक्टिविटीज 6.1 में हमें क्या कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि collect some materials like straw है, मैच स्टिक है, केरोसिन ऑयल है, पेपर है, आयरन नेल है, स्टोन पीसेस, ग्लास। आपको ये सारी चीज़ें इकट्ठी करनी है। फिर आपको क्या करना है, use the supervision of your teacher, अब sorry under the supervision of your teacher. अब ये सब ना आपको अकेले बैठ के नहीं करना है, आपको अपने टीचर के साथ करना है। Try to burn each of these materials one by one. तो आपको इनमें से ना हर मटीरियल को जला के देखना है कि भी जलते हैं तो कंबस्टेबल है और नहीं जलते हैं तो नॉन कंबस्टेबल है। तो अगर आपको आ जाए कंबस्टेबल क्या है, नॉन कंबस्टेबल क्या है, तो आराम से बता लोगे आप, तो समझ आ गया होगा। If combustible take place, if combustion take place, तो मार्क the material combustible. अगर मतलब जले तो आप कह दो कि ये कंबस्टेबल है, अदरवाइज हम क्या है कह देंगे कि ये नॉन कंबस्टेबल है। अब यहाँ पर देखो वुड जो है, वुड लकड़ी जलती है तो कंबस्टेबल है, चलो मार्क करते हैं। वुड जलती है तो कंबस्टेबल है, पेपर जलता है तो कंबस्टेबल है, आयरन नेल नहीं जलती है तो नॉन कंबस्टेबल है, केरोसिन ऑयल जलता है कंबस्टेबल है, स्टोन पीस नहीं जलता, पत्थर थोड़ी जलता है तो ये नॉन कंबस्टेबल है। स्ट्रू जैसे आइसक्रीम वगैरह की स्टिक आती है या फिर आपने वो खाया होगा ना चूसने वाली चीज़ें जो आजकल बच्चों की टॉफ़ी वॉफ़ी में जो नीचे लगा रहता है ना लॉलीपॉप में, वो तो वो फिर क्या है, वो नॉन कंबस्टेबल हो गया हमारा, सॉरी कंबस्टेबल हो गया, वो तो जल जाएगा। चारकोल जो है वो चारकोल क्या है, वो तो जल जाता है तो कंबस्टेबल है। तो इस तरह से आपको पता चल गया मैच स्टिक क्या है, मैच स्टिक भी हमारी जल जाती है तो वो कंबस्टेबल हो गई। ग्लास शीशा जलता है नहीं, नॉन कंबस्टेबल हो गया। आप आ जाओ आगे, ठीक है। अब ये चार्ट है ना काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। अभी नेक्स्ट वीडियो जो है ना वहाँ पर आप ज़रूर पढ़ना, एक वीडियो अभी डालूंगी मैं आपका जिसमें मैंने डाला है आपके लिए सारे क्वेश्चंस बना के, जितना पार्ट मैं पढ़ाऊंगी उतने सारे क्वेश्चंस मैं अभी आपको क्वेश्चंस में करवा दूंगी, तो हाथ के हाथ आपका सारा पार्ट जो है वो बिल्कुल क्लीन हो जाएगा। Can you name some more substances, क्या कुछ और सब्सटेंसेस के आप नाम बता सकते हैं which are combustible, जो कि कंबस्टेबल हो। You can add those to table 6.1, तो आपको अगर समझ आ रहा है तो वो 6.1 में आप ऐड कर दो। Let us investigate conditions under which combustible take place, combustion take place. तो हमें ना इन्वेस्टिगेट करना है, अब हमें खोज करनी है किस चीज़ का, कि वो कंडीशंस क्या है भैया जब Combustion जो है वो होता है, मतलब किस कंडीशन में कोई चीज़ जल सकती है, ठीक है। तो चलो देखते हैं आप, पहले मैं आपको बता ही देती हूँ। देखो एयर जो होती है ना उसकी एब्सेंस में चीज़ें नहीं जलेंगी, अगर एयर नहीं है तो कोई चीज़ नहीं जलेगी, ठीक है। ऑक्सीजन होती है क्योंकि एयर के अंदर, तो बिना ऑक्सीजन के तो आग नहीं लग सकती। तो एक छोटा सा आंसर तो आपको मिल गया होगा। अब यही समझाने के लिए एक एक्टिविटी दी हुई है, क्वेश्चन, मतलब आपको ध्यान रखना है, be careful while handling burning candle. तो आपको बहुत ही केयरफुल रहना है जब आप कोई भी जलती हुई जो है मोमबत्ती देखते हैं। Fix a lighted candle on a table, एक जलती हुई कैंडल को आपको टेबल पे लगाना है। पुट अ ग्लास चिमनी, उसके ऊपर ग्लास की एक चिमनी सी रख देनी है। Over the candle and rest it on a few wooden blocks. और दूसरा को क्या करना है, नीचे देखो आपने ब्लॉक फ्यू वो लकड़ी के टुकड़े लगा रखे हैं। In such a way that air can enter. तो वो पहले वाले बता रहे हैं कि देखो मैं पहले आपको समझा देती हूँ ये क्या है। ये कांच का ग्लास लगा रखा है, ऊपर से खुला हुआ है, नीचे से खुला हुआ है, यहाँ लकड़ी के दो गट्टे लगा रखे हैं। जब इसके ऊपर रखोगे आप ये, तो नीचे से भी जो है वो एयर जा सकती है, ऊपर से भी जा सकती है। तो इस केस में क्या बता रहे होंगे वो कि मोमबत्ती जो है काफ़ी अच्छे से जल रही है, आप देख रहे हो। दूसरा केस क्या है, मैं आपको पहले केस समझा देती हूँ फिर पढ़ लूँगी। दूसरे केस में नीचे से देखो कोई हवा जाने की जगह नहीं है, तो ऊपर से जा रही है। तो अब जब ऑक्सीजन ऊपर से उसको मिल रही है तो वो थोड़ी जल रही है, लेकिन देखो आपने कहा होगा ना, आपने घर देखा है अपना, तो घर में क्या होता है, इधर दरवाज़ा हो इधर दरवाज़ा हो, अगर आर पार है तो हवा अच्छे से पास हो जाती है, लेकिन यहाँ हवा पास नहीं हो सकती क्योंकि दूसरी तरफ तो इलाका बंद है हमारा। अगर एक दरवाज़ा बंद कर दो तो हवा उतने अच्छे से क्रॉस नहीं हो सकती है। तो इस स्थिति में हमारी कैंडल जो है वो थोड़ी बुझी बुझी सी हो रही है, लग रहा है बुझ जाएगी। तीसरी स्थिति उन्होंने क्या दिखाई है, उन्होंने ये दिखाया है कि नीचे भी लकड़ी है ऊपर भी लकड़ी है, दोनों तरफ लकड़ी है, यानी कि एयर इसके अंदर नहीं जा सकती, एयर नहीं जा सकती यानी कि ऑक्सीजन नहीं जा सकती। Air is a mixture of different gases, जिसमें से ऑक्सीजन है और आज जलने के लिए ऑक्सीजन मस्ट है। तो यहाँ जो है मोमबत्ती जल ही नहीं सकती, वो बुझ जाएगी। अब यही चीज़ उन्होंने बता रखी है आपको। अब observe what happens to the flame, क्या होता है। Now remove the block, block निकाले उन्होंने, सेकंड वाला बता रहे हैं आप, and let the chimney rest, उसको रेस्ट करने दो on the table. Again observe the flame, finally put the glass plate over the chimney, finally उन्होंने ऊपर रख दिया। फिगर 6.2 में वॉच the flame again, दोबारा फ्लेम को देखो, what happens, क्या होता है इन द थ्री केसेस, इन तीनों केसेस में क्या होता है। Does the flame flicker off, क्या वो फ्लिकर ऑफ हो जाती है। Does the flicker and give smoke, does it burn unflated unaffected, और can you infer Anything at all about the role played in the air in the process of burning. तो पूरा मैंने आपको समझा दिया था कि जब हमें एयर अच्छे से मिल जाएगी तो हमारी आग जल सकती है। तो कंडीशन तो हमें समझ आ गई कि आग को जलने के लिए क्या चाहिए, एयर नेसेसरी है। तो यहाँ से देखो ये इन्होंने इंपॉर्टेंट लाइन दी है, we find that for combustion air is necessary, यानी कि जलने के लिए कोई भी चीज़ Combustion के लिए एयर जो है वो नेसेसरी होती है। The candle burns freely, candle freely burn होती है इन केस ए में, ठीक है, क्योंकि नीचे और ऊपर दोनों तरफ से मिल रही थी हवाओं से। When air can enter the chimney from below, केवल नीचे से मिलती है इन केस बी में। When air does not enter the chimney from below the flame flickers, मतलब दूसरे वाले में क्या हुआ, जो है वो नीचे से बंद हो गई तो वो थोड़ा फ्लिकर हो रहा है, मतलब यानी कि फड़फड़ा रही है, ठीक है, एंड प्रोड्यूसेस स्मोक। और इन केस सी में क्या हो रहा था, the flame finally goes off, बुझ गई क्योंकि एयर बिल्कुल भी अवेलेबल नहीं थी उसमें। आगे पढ़ते हैं, we have read, हमने पढ़ा है that the sun produces its own heat and light. भाई हमने, हमें पता है कि सन की जो होती है अपनी हीट और लाइट होती है। Is it also some kind of combustion, क्या ये भी कोई इसी तरह का Combustion है? नहीं, ऐसा नहीं है, ये किसी भी प्रकार का Combustion नहीं है। पहले यहाँ तक क्लियर कर लो। In the sun heat and light are produce, sun में क्या होता है, हीट और लाइट प्रोड्यूस होती है, किसके द्वारा, बाय न्यूक्लियर रिएक्शन के द्वारा। न्यूक्लियर रिएक्शन होता है वहाँ पर, ठीक है। अब you will learn about this process in higher classes, वो कह रहे हैं बस अब आप इतना जान लो अभी, बाकी का आप पढ़ोगे हायर क्लासेस में। यहाँ पर क्या कह रहे हैं, place a piece of burning wood, एक बर्निंग यानी कि जलता हुआ लकड़ी का टुकड़ा लेना है या फिर चारकोल लेना है, जो लकड़ी का बनता है ना कोयला, वो लेना है ऑन the iron plate पर या फिर तवे पर। आयरन प्लेट एक तरीके की लोहे की प्लेट हो गई, वही चीज़ हो गई जैसे कि तवा होता है। Cover it with a glass jar, अब उसको कवर कर दो ग्लास के जार से, यानी कि कांच से उसको ढक दो, और टम्बलर से ग्लास से ढक दो, मतलब एटलीस्ट उसके अंदर एयर बिल्कुल नहीं जानी है। लेकिन वो क्या कह रहे हैं, और अ ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक जार से ढको, क्योंकि आपको देखना है कि अंदर क्या होगा, इसलिए उसको ट्रांसपेरेंट होना ज़रूरी है। तो ग्लास आप कांच का ले लेना अगर ग्लास भी ले रहे हो तो। ऑब्जर्व what happens, अब आपको ऑब्जर्व करना है क्या होता है। डज चारकोल स्टॉप बर्निंग, क्या चारकोल जो है वो जलना बंद कर देगा आफ्टर सम टाइम? बिल्कुल, अगर एयर अंदर नहीं एंटर करेगी तो क्या होगा, end of the day charcoal जो है वो तो बंद ही हो जाना है, ठीक है, तो थोड़ा ही टाइम लगेगा और एकदम से वो बुझ जाएगा। Can you think of the reason why it stops? तो मैंने आपको बता ही दिया क्योंकि एयर की एब्सेंस है, वहाँ पे एयर नहीं है। You might have heard that when clothes of a person catch fire, आपने सुना ही होगा जब एक इंसान के कपड़ों में आग लग जाती है, the person is covered with a blanket, तो पर्सन को क्या किया जाता है, ब्लैंकेट से कवर किया जाता है टू एक्सटिंग्विश फायर, आग को बुझाने के लिए। कैन you guess why? भाई देखो, जब एक इंसान उसको कपड़ों में आग लगी है तो आग कैसे, आग जो है वो क्या होता है, आ, उसको चाहिए आ, हवा। अब जैसे ही हमने उस इंसान को पूरा कंबल से लपेट दिया तो जितनी भी ऑक्सीजन है वो एकदम कट गई, ऑक्सीजन नहीं मिलेगी अब उस इंसान की बॉडी को, एकदम से नाक पे नहीं करना है, उसके कपड़ों को ढकना है पूरा अच्छे से।
जैसे ही ऑक्सीजन बंद होगी, हवा नहीं मिलेगी, आग जो है तुरंत ख़त्म हो जाएगी। तो ये थी इसकी रीज़न, ठीक है। अब एक काम करते हैं, यहाँ तक इसको लेते हैं और नेक्स्ट जो है वीडियो में इसके आगे का पार्ट लेंगे। अभी पहले नेक्स्ट वीडियो में तो मैं आपको थोड़े कुछ क्वेश्चंस देने वाली हूँ यहाँ तक के लिए, जितने मैंने आप लोगों के लिए प्रिपेयर किए हुए हैं यहाँ तक के पार्ट के, वो क्वेश्चंस मैं आपको इसी वीडियो के तुरंत बाद दूंगी। उसके बाद हम लेंगे आगे का पार्ट और फिर लेंगे हम आगे के क्वेश्चंस, ठीक है। तो हाथ के हाथ आपका पूरा चैप्टर यहीं फिनिश हो जाएगा। जितने बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो, छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी, प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल. अच्छा, एक लाइक कर दो यार, एक शेयर भी कर दो। अगर आप शेयर करते हो तो बहुत सारे बच्चों तक ये वीडियो पहुँच सकती है। आपका एक छोटा सा क्लिक ना बहुत सारे बच्चों की हेल्प कर सकता है इमीडिएटली, ठीक है। तो फिर मिलते हैं जल्दी से नेक्स्ट वीडियो में। अच्छा, कमेंट बॉक्स में मुझे बता देना अगर कोई चीज़ समझ नहीं आती है तो, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.